जय हिंद किसान साथियों, Jai Hind Nursery में स्वागत है। आज हम बात कर रहे हैं कि जो हम किसान साथियों को कोरियर के माध्यम से पौधे भेज रहे हैं, सेब, आड़ू, आलू बुखारा, अमरूद, कोई भी पौधा हो, उसका लगाने का तरीका आज मैं आपको बता रहा हूँ। किसान साथियों, सबसे पहले आप दो बाई दो का गड्ढा करें। उसके बाद आप उसको ऊपर की मिट्टी, करीब एक फीट मिट्टी एक साइड करें, जो नीचे की मिट्टी उसको एक साइड कर दें। उसमें पंद्रह से बीस किलो गोबर खाद गली हुई, जो अच्छे से गल सड़ गई हो, वो ऊपर वाली मिट्टी के साथ मिक्स करके और गड्ढे को वापस भर दें। भरने के बाद आप उसमें पानी दे दें, जिससे गड्ढा नीचे बैठ जाए और ऊपर की मिट्टी लेकर गड्ढे को भर के लेवल कर ले और एक निशान कर दे कि हमारा पौधा इस सेंटर में लगेगा। फिर जो आप ये कोरियर देख रहे हैं, इस तरह की कोरियर आपको मिलेगी। इस कोरियर से पौधे निकाल के और आप उसको पानी में डिप कर दें दो से चार घंटा। ये मैं सिर्फ सेब, आड़ू, आलू बुखारा इस तरह के जो सूखे पौधे जाते हैं हम उनकी बात कर रहे हैं। और फिर पानी से निकाल कर लगाने से पहले आप उसमें मैंकोजेब, कार्बनडाजिम इत्यादि के जो फंगिसाइड आता है या बाविस्टीन है, उसमें आधे घंटे के लिए डिप कर दें, एक बाल्टी में डालकर 20 से 25 ग्राम और सभी पौधों को ऐसे कर दें, जिससे उसका फंगिसाइड का ट्रीटमेंट भी हो जाएगा। गड्ढा करके मैनुअली या खुरपे से लगाने के बाद इतना दबा दें जितनी जड़ें हैं, इतना आप जो वीडियो में देख रहे हो इस तरह ये पौधा ज़मीन में लगा दें। किसान साथियों, लगाने के बाद आपने उसमें अच्छे से मिट्टी से, जैसे ये पौधा आपने लगाया है, चारों तरफ ऐसे दबा दे पौधा लगाने के बाद। उसके बाद आपने दो दिन बाद इसमें दीमक की दवा, कोई साथी ऑर्गेनिक करता है तो आप वो नीम की खली यूज़ कर सकता है एक के जी, या कोई केमिकल करता है या नॉर्मली करता है तो आप इसमें क्लोरोपायरोफास है, रिजेंट है, फोरेट है और भी काफ़ी दवाइयाँ हैं, या नीम ऑयल भी आप यूज़ कर सकते हो। वो पाँच से सात एम एल वो ले लेना है। नीम ऑयल आपको दस एम एल के लगभग लेना है, कोई सा भी एक आपको मिल जाए वही करना है। और उसको करीब दो से तीन लीटर पानी में मिक्स करके वो पानी दे दें। और इसमें जो पानी देना है, सेकंड पानी इसके कीटनाशक के साथ देना है, जो थर्ड पानी है वो करीब पाँच से सात दिन में देना है। फिर जैसे जैसे मौसम आपका चेंज होता है, आप पानी चार दिन पाँच दिन या जो भी आपकी ज़्यादा धूप है तो आप तीन दिन में दे दें, कम धूप है मार्च अप्रैल के लगभग तो आप वन वीक में भी ये पानी दे सकते हैं। तो किसान साथियों, ये पौधे लगाने की सबसे आसान विधि है। दूसरा, जो किसान साथी एम नाइन रूट स्टॉक पे सेब के पौधे ले रहे हैं, वो एक साल बाद जब पौधा थोड़ा बड़ा हो जाए तो उसको किसी डंडी की सहायता से या ट्रेलिंग सिस्टम बना के उसको थोड़ा सपोर्ट कर दें तो वो आराम से सीधा खड़ा रहेगा और कुछ समय बाद जब उसमें फ्रूटिंग आएगी तो वो गिरेगा नहीं। तो ये आप बातें ध्यान रखें। रहा डिस्टेंस है, तो किसान साथी जिसको नहीं पता वो नॉर्मल दस बाई दस पे apple का पौधा लगाएं तो वो अच्छा होगा। सीडलिंग का पौधा है वो थोड़ा ज़्यादा भी लगा सकता है दूरी पे, वो पंद्रह बाई पंद्रह या बारह बाई पंद्रह पे भी वो अपना प्लांटेशन कर सकता है। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको पसंद आया होगा। आपने वीडियो देखा, धन्यवाद। जय हिंद।